आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel B R education में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले अंग्रेजी विषय, जो अंग्रेजी विषय आपका अंग्रेजी विषय की cut off, expected cut off है वो क्या रह सकती है, जो पेपर लगने के बाद इनका एग्जाम है वो बात करूँ। 11 तारीख को जीके का इनका एग्जाम हो चुका था और 12 को इनका जो, 12 को नहीं, इनका एग्जाम 14 को, सॉरी 14 को इनका एग्जाम है वो जो हुआ है। उस 14 को जैसे बात करें आज ही 14 है, आज ही एग्जाम इनका हुआ है। तो एग्ज़ाम होने के बाद में कि ये जो कट ऑफ हमने तैयार किए विद्यार्थियों ने पूछने के बाद में ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको दिखाएंगे क्या रह सकती है, कौन सी कैटेगरी के अंदर कौन सी कौन सी क्या कट ऑफ है वो रह सकती है। ये पीछे की मुख्य कट ऑफ है जो मुख्य पीछे इंग्लिश में रही थी और अब की क्या कट ऑफ है कितनी कम है वो जा सकती है, वो हम यहाँ बात करने वाले हैं। तो हम यहाँ बात करने वाले हैं सब अंग्रेजी विषय के अंदर। तो अंग्रेजी विषय की हम आपको बताएंगे यहाँ पर जो हमारी कट ऑफ है वो आपकी अंग्रेजी विषय के अंदर हम बात करेंगे। अभी एक जो अंग्रेजी विषय है आपका उसके अंदर पहले मैं आपको तुरंत अगर पोस्टों की बात करें तो यहाँ पर पोस्ट मैं देख के आपको पहले पोस्टों का डिवीजन बता देता हूँ कि अंग्रेजी विषय के अंदर जो फॉर्म भरे गए हैं उनकी बात करें। सबसे पहले फॉर्म भरे गए इकतालीस हज़ार। कितने फॉर्म भरे गए हैं? इकतालीस हज़ार फॉर्म। अगर टोटल आंकड़ा बताऊं तो इकतालीस हज़ार नौ सौ बासठ फॉर्म यहाँ पर अंग्रेजी विषय के भरे गए हैं। और इसके अंदर हम बात करेंगे कि भाई फॉर्म तो इतने भरे गए हैं, लेकिन इनके अंदर फॉर्म भरने के साथ साथ हम बात करेंगे इंग्लिश विषय के अंतर्गत तो इनकी पोस्टों की बात करें और कितने कैंडिडेट है वो यहाँ पर बैठे थे। पोस्ट की बात करें तो पोस्ट है इनकी तीन सौ बयालीस पोस्ट है वो अंग्रेजी विषय की एग्जाम के अंदर है और करीबन साठ परसेंट विद्यार्थी यहाँ पर बैठे हैं। साठ यानी कह सकते हैं करीबन पच्चीस हज़ार विद्यार्थी एग्जाम में शायद बैठे होंगे। पच्चीस से तीस हज़ार के बीच का जो आंकड़ा है वो अंग्रेजी विषय का रहा है। कुछ पहले पेपर दिया लेकिन दूसरा पेपर नहीं दिया, जिनका क्राइटेरिया पूरा नहीं हो रहा उन्होंने दूसरा पेपर ही नहीं दिया, क्योंकि क्राइटेरिया भी इस एग्जाम के अंदर है चालीस परसेंट आपके आने ज़रूरी हैं दोनों पेपरों में। पहला पेपर है पिचहत्तर क्वेश्चन थे, पहले पेपर के अंदर कितने क्वेश्चन थे? सेवेंटी फाइव क्वेश्चन थे, उनमें से तीस क्वेश्चन आपके सही होने ज़रूरी थे। एससी और एसटी थे उनके सत्ताईस क्वेश्चन सही होने ज़रूरी थे, उनको पैंतीस परसेंट चाहिए था। एससी और एसटी के सत्ताईस क्वेश्चन होने, बाकी के तीस क्वेश्चन सही होने ज़रूरी थे, तभी वो एलिजिबल माना जाएगा। दूसरा जो पेपर हुआ उसके अंदर आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन आए थे, उसके अंदर आपका जो जनरल कैटेगरी से बाकी हैं उनको साठ से और एस सी एस टी है उनको केवल हम बात करें तो शायद चौवन या तिरपन तिरपन क्वेश्चन मान लो, तिरपन एक क्वेश्चन जिनके हो रहे हैं उनका सिलेक्शन माना जा सकता है, क्योंकि ये क्राइटेरिया के लिए हो, लेकिन इसमें अंग्रेजी विषय में क्राइटेरिया भूल जाओ, मेरिट काफ़ी आसमान को छूती है, लेकिन इस बार की आसमान को नहीं छूती हुई शायद दिखाई दे, कुछ कट ऑफ कम दिखेगी। तो बात करते हैं तीन सौ जो तीस की कट ऑफ है, यही कट ऑफ आपको अंग्रेजी विषय की जो है उसके अंदर यही कट ऑफ आपको इस बार है वो 320 के आसपास ही दिख जाएगी। हो सकता है 310 भी आ जाए, लेकिन कम रहने का पूरा पूरा अंदाज़ा है। और जो विडो कैटेगरी से हैं उनके लिए 230 के आसपास रह सकती है, और डिवोर्स वाले हैं इनकी 300 प्लस ही आपको देखने को कट ऑफ है वो मिल जाएगी। फिर नीचे जो कैटेगरी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है, ईडब्ल्यूएस में 313 जो रही थी, इस बार ये 300 के करीब ही आपको देखने को मिल जाएगी। और विंडो है उनके अंदर आपका ये जो क्राइटेरिया है, इस क्राइटेरिया से आप पास नहीं, क्योंकि 180 मार्क्स तो आपको चाहिएंगे, आप यहाँ से बाहर हो जाओगे, आप यहाँ से जो बाहर हो जाओगे, इस वजह से ज़रूर इस क्राइटेरिया आपको का संपूर्ण वो करना होगा। एससी कैटेगरी, एससी कैटेगरी के अंदर एससी कैटेगरी का क्राइटेरिया रहेगा आपका 160 नंबर लाना, तो क्राइटेरिया रहेगा दो सौ छिहत्तर में से अगर आप दो सौ हम पैंसठ प्लस अगर रह जाते हो तो आराम से आपका सिलेक्शन देखने को मिलेगा। विंडो कैटेगरी वाले ये कट ऑफ नहीं रह सकती इस बार, क्योंकि 160 प्लस तो रखनी ही रखनी पड़ेगी, 160 तो क्राइटेरिया आपको लाना ज़रूरी है, नहीं तो आप बाहर ही हो जाओगे। एसटी कैटेगरी है तो इनके अंदर भी वही 160 मार्क्स लाना इनके लिए रहेगा, और इनको यहाँ पर बात करूँ तो 240 के लमसम देखने को मिल जाएगी। और विंडो कैटेगरी इन्हीं की 170 के लमसम, हो सकता है 160 वालों का भी इस बार हो जाए 170 के लमसम एसटी कैटेगरी में। अब हम बात करते हैं ओबीसी, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा भीड़ आपको देखने को मिल जाती है, जिनको क्राइटेरिया की 180 नंबर्स ला तो लाने आवश्यक है। 322 जो पहले रही थी ये कट ऑफ, इस बार की कट ऑफ है वो 300 हम कह सकते हैं 10 के आसपास या 305 भी रह सकती है। 305 से 310 के बीच आपको देखने को ये कट ऑफ मिलेगी। और विंडो कैटेगरी के हैं, विंडो कैटेगरी में आप अगर 190 थे, इस बार अगर आप एक क्राइटेरिया पूरा कर लेते हो 180, तो आपका सिलेक्शन अच्छी खासे तौर से हो जाएगा। और जो डिवोर्स कैटेगरी से 301 नंबर जो पहले रही थी, यही कट ऑफ आपको 290 के आसपास देखने को मिलेगी। जो एमबीसी कैटेगरी है उनके अंदर आपको कट ऑफ इस बार की देखने को मिल जाएगी 270 के लमसम देखने को। और विंडो कैटेगरी में पिछली बार कोई फॉर्म नहीं था, कोई सीट नहीं थी जिससे खाली है, तो आकलन करना मुश्किल है उसके लिए। तो ये थी आपकी इंग्लिश की कट ऑफ थी। यहाँ पर कुछ ओरिजेंटल वाले होते हैं एक्स सर्विसमैन, उनकी आपको दिखा देते हैं। ये एक्स सर्विसमैन के, तो एक्स सर्विसमैन पर दो पिछली बार दो सौ बासठ रही थी, इस बार सॉरी 250 के आसपास आपको देखने को मिल जाएगी। पीएच वाले ये हैं तो ये 180 अगर क्राइटेरिया पूरा करते हैं तो सिलेक्शन है, और ये आपको 270 के आसपास से देखने को मिल जाएगी। ये आपका एक अंग्रेजी विषय की कट ऑफ का एनालिसिस था जो आपको बताया गया। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करके जाएं और चैनल को सब्सक्राइब पास में बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।